हेलो, लास्ट वीडियो में हमने क्या किया था, फिर से हम चलेंगे W3Schools में और हम कर रहे हैं SQL. SQL में MySQL functions, MySQL string functions हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। MySQL numeric functions भी हम कवर कर चुके, चुके हैं और इस वीडियो में हम देख रहे हैं MySQL date function. और इसी लाइन में कवर करते करते हम पहुंच चुके हैं सिस डेट फंक्शन के ऊपर। इस वीडियो में हम देखेंगे time function. MySQL time function क्या होता है एक बार देखते हैं इसको अच्छे से डिटेल में। डेफिनेशन देखते हैं सबसे पहले। Time function extracts the time part from a given time और या फिर डेट टाइम। ये TIME FUNCTION क्या करेगा कि कोई भी जो TIME या फिर डेट टाइम एक्सप्रेशन हमारे पास होगा उसमें से क्या करेगा, TIME वाला पार्ट एक्सट्रैक्ट कर लेगा। Only and only time part extract करवाना है तो TIME FUNCTION हम यूज करेंगे, ठीक है। अगर कहीं ना कहीं हम अगर मान लो डेट है तो हमें क्या रिजल्ट में मिलेगा, अकेली डेट है तो हमें क्या मिलेगा, जीरो जीरो मिलेगा। या फिर मान लो उसमें एक्सप्रेशन में डेट टाइम में या TIME में अगर ये है तो भी हमें ये सेम मिलेगा। हाँ, अगर नल वगैरह है तो हमें नल मिलने वाला, ठीक है। सिंटेक्स देखते हैं अच्छे से क्लियर हो जाएगा। हम लगाएंगे TIME, पैरेंथेसिस स्टार्ट करेंगे, एक्सप्रेशन एंड पैरेंथेसिस क्लोज। ये हमारा है TIME का सिंटेक्स, TIME FUNCTION का सिंटेक्स है। पैरामीटर वैल्यूज देखिए, एक्सप्रेशन हम डालेंगे। एक्सप्रेशन यहाँ पे क्या हो सकता है, डेट TIME है, TIME है, अकेली डेट भी हो सकती है। अकेली डेट आ गई आएगी तो हमें क्या मिलेगा, ओनली जीरो जीरो वाला मिलेगा पैटर्न, ठीक है। तो इसीलिए बेसिकली यहाँ पे क्या आना है, TIME आना है या फिर डेट टाइम एक्सप्रेशन आना है, जिसका हम क्या निकालेंगे, TIME पार्ट निकालेंगे। That's it. यही हमारा क्या है, TIME FUNCTION. एग्जाम्पल देखते हैं, चीजें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। एक्सट्रैक्ट कर दीजिए time part from the time expression. Of course ये हमारे पास TIME एक्सप्रेशन है, ओनली TIME दिया गया है, तो सीधी सी बात है एज it is हमें क्या मिल जाएगा, TIME पार्ट मिल जाएगा। यही तो हमें चाहिए है, क्यों? क्योंकि TIME FUNCTION का है। और आगे देखते हैं क्या एग्जाम्पल देखते हैं इनका, एक्सट्रैक्ट कर दीजिए। ये क्या दे दिया गया है, डेट प्लस TIME पार्ट दे दिया गया है, जिसको हम क्या बोलते हैं, डेट टाइम एक्सप्रेशन। इसमें से हमें क्या चाहिए, only the time part, date नहीं चाहिए, डेट नहीं आएगी, ओनली क्या आएगा, TIME पार्ट आएगा। देखो एग्जाम्पल, उन्नीस तीस दस, ओनली क्या आएगा, TIME पार्ट, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल देखो, ऑफ कोर्स इसने माइक्रो सेकेंड भी दे रखा है, ठीक है। तो ये वाला क्या है, ऑफ कोर्स माइक्रो सेकेंड भी क्या होता है, TIME का पार्ट होता है। तो ये एज इट इज हमारे पास क्या मिल जाएगा, TIME वाला पार्ट मिल जाएगा अगर हम TIME Function लगाते हैं तो। तो ये देखो, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल में क्या दे रखा है, एक्सट्रैक्ट कर दीजिए TIME पार्ट। जाहिर सी बात है अगर हम नल पास करेंगे तो हमें नल मिलेगा, ठीक है, या कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ पे ये दिखा नहीं रहा, अगर नल पास किया गया है तो नल मिलना है तय है। मैं आपको अपने सिस्टम में दिखाता हूँ, ठीक है। इनका लाइव सर्वर पे ये चीज़ काम नहीं कर रही है, नल वाली चीज़ हमने पहले भी देखी है बहुत बार, ठीक है। तो डायरेक्टली आपको मैं अपने सिस्टम में रन करके दिखा देता हूँ, तो हमें क्या मिलेगा, नल मिलेगा, ठीक है। तो यही क्या था हमारा TIME Function था। आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जितना हो सकता है शेयर कीजिए। थैंक यू, जय हिंद।